कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं चार बजे की चार बड़ी खबरें। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। बांदा में कोविड की तीसरी लहर की तैयारियों का जायजा लेने स्वास्थ्य विभाग की टीम जिला अस्पताल पहुंची, जहां पर अपर जिला अधिकारी और सी एम एस जिला अस्पताल के साथ स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लिया। इसी के साथ ऑक्सीजन प्लांट एवं वेंटिलेटर सहित तमाम व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया गया। आपको बता दें कि जनपद के दो दिवसीय दौरे पर स्वास्थ्य विभाग की टीम आई है। वहीं टीम द्वारा शासन को रिपोर्ट सौंपी जाएगी। तो कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, जिसको लेकर शासन प्रशासन अलर्ट है और इसी को लेकर तैयारियों का जायजा भी लिया जा रहा है। स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लेने के लिए दो दिवसीय दौरे पर स्वास्थ्य विभाग की टीम आई है बांदा। बांदा के हालातों पर नजर बना रही है और बांदा में कोविड की तीसरी लहर की तैयारियों का जायजा लेने के लिए ये स्वास्थ्य विभाग की टीम आई है। जिस तरह से हमने पहले कोरोना की जो दो लहरें देखी है, उसको देखते हुए अब स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है और स्वास्थ्य विभाग की टीम जिला अस्पताल पहुंच चुकी है, जहां पर अपर जिलाधिकारी और सी एम एस जिला अधिकारी के साथ स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लिया और ऑक्सीजन प्लांट और वेंटिलेटर सहित तमाम व्यवस्थाओं का निरीक्षण भी किया गया है। ऑक्सीजन प्लांट और वेंटिलेटर ये दो अहम चीज है जिसकी सबसे ज्यादा जरूरत पड़ी थी। इन दो चीजों की जरूरत कोरोना काल में सबसे ज्यादा देखने को मिली थी। स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करने के लिए, व्यवस्थाओं को और ठीक करने के लिए ये कदम उठाया गया है और निरीक्षण किया गया कि कहीं इनमें कोई चूक तो नहीं रहेगी। अगर तीसरी लहर आती है तो क्या हम उसके लिए तैयार हैं या नहीं। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता रिजवान जुड़ चुके हैं बांदा से। रिजवान, क्या कुछ तैयारियां देखने को मिली है बांदा में और जब निरीक्षण के लिए आए थे तो क्या कुछ उनको तैयारियां देखने को मिली हैं? रिजवान, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
हेलो।
जी रिजवान, आप सुन पा रहे हैं?
हेलो। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी, तो रिजवान, हम जानना चाहेंगे कि जब सी एम एस जिला अस्पताल आए तो उन्होंने क्या कुछ तैयारियों का जायजा लिया, उनको क्या स्वास्थ्य सुविधाएं बेहतर दिखी पहले से?
जी मैम, लखनऊ से आए स्वास्थ्य सचिव ने आज बांदा जिला अस्पताल का औचक निरीक्षण किया है। संभावित तीसरी लहर के चलते जिला अस्पताल की व्यवस्थाएं देखी है तथा वार्डों में जाकर व्यवस्थाएं भी देखी है। सचिव ने बेडों की स्थिति के साथ भी ऑक्सीजन प्लांट का भी निरीक्षण किया है। अस्पताल में पाई जाने वाली खामियों को बिंदुवार नोट नोट लिया है।
जी
खामियों पर जल्द ही बैठक कर उन्हें दुरुस्त करने का आश्वासन दिया है। स्वास्थ्य सचिव ने अस्पताल परिसर में कर्मचारियों की कमी कमी पर नियमानुसार भर्ती कर्मचारियों की कमी पूरी करने की बात कही है। जिला अस्पताल के प्रत्येक पंडरों पर जाकर किया निरीक्षण। संभावित तीसरी लहर में किसी भी प्रकार की अवस्था न हो, इसके लिए सी एम एस संग बैठक भी करेंगे। इस निरीक्षण में जिलाधिकारी व सी एम ओ भी स्वास्थ्य सचिव के क्रम साथ मौजूद रहे हैं।
जी
जी
जी तो रिजवान, जिस तरह से ऑक्सीजन प्लांट और वेंटिलेटर की जो निरीक्षण किया गया है और स्वास्थ्य व्यवस्था को ठीक करने के लिए जो निरीक्षण है कितना अहम है तीसरी लहर को देखते हुए?
वहीं स्वास्थ्य सचिव सचिव ने स्वास्थ्य सचिव ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर को जो संभावना है उसको समीक्षा के लिए आज हम लोग आए हैं। हमने देखा है कि वेंटिलेटर और ऑक्सीजन प्लांट की क्या हालत है, बेड की क्या संख्या है, कितनी, हम यही सब देखने आए हैं ताकि जो भी खामियां होगी उनको हम दुरुस्त कर सकेंगे। अस्पताल कर्मचारियों की कमी की जानकारी हुई है, उसको भी नियमानुसार उपलब्ध कराया जा, जा सकेगा। हम सभी में जगह पहले हैं।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता रिजवान जुड़े थे बांदा से। तो स्वास्थ्य कर्मियों ने जायजा लिया है, ऑक्सीजन प्लांट और तमाम स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लेने के लिए दो दिवसीय दौरे पर स्वास्थ्य विभाग की टीम गई है। वहीं अब खबर फतेहपुर से है, जहां पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। इस दौरान वैक्सीन लगवाने के लिए बच्चे अपने परिजनों के साथ अस्पताल पहुंचे। हदगाम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र और सरस्वती बाल मंदिर इंटर कॉलेज खागा में वैक्सीन लगवाने के लिए बच्चों की भीड़ उमड़ पड़ी, जबकि हॉस्पिटल के अलावा इंटर कॉलेज में भी वैक्सीनेशन के कैंप लगाए गए हैं। तो पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का आज वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। uttarpradesh के हर जिलों की बात करें तो वहां पे भी वैक्सीनेशन जोर शोर से शुरू है और अलग अलग जिलों राज्यों में भी आज से ये वैक्सीनेशन का महाअभियान शुरू हो गया है। आज यानी तीन जनवरी से पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। कई जगह पे बच्चे अपने स्कूल की तरफ से स्कूल यूनिफॉर्म में वैक्सीन लगवाने पहुंचे, तो कहीं कहीं पे बच्चे अपने माता पिता परिजनों के साथ वैक्सीन की पहली डोज लेने के लिए पहुंचे। तो काफी राहत भरी खबर है ये, क्योंकि अब बच्चों को भी वैक्सीन उपलब्ध कराई जा रही है जल्द ही, और छोटे बच्चों के लिए भी वैक्सीन उपलब्ध कराई जाएगी। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अमरदीप त्रिपाठी जुड़ चुके हैं फतेहपुर से। अमरदीप, जिस तरह का आज नजारा देखने को मिला, क्या कहेंगे, परिजनों का कैसा रिस्पांस रहा इस पे?
देखिए, ऐसा है कि ये जो ओमिक्रॉन जैसी ये भयानक बीमारी जिसका थर्ड स्टेज आ रहा है, उसको देखते हुए अगर देखा जाए तो आज सरकार द्वारा पंद्रह से अठारह वर्ष के बच्चों का जो वैक्सीनेशन का कार्यक्रम शुरू हुआ है, उस पे अगर यहाँ पर आप शिखा जी अभिभावकों की बात कह रही हैं तो अभिभावक भी जागरूक हुए हैं। और जैसा कि आपने देखा कि स्क्रीन पर जो तस्वीर चल रही है हथगाम ब्लॉक के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की, वहां पर अभिभावकों के साथ बच्चे भी नजर आए हैं जो वैक्सीन लगवाने के लिए गए थे।
जी
तो अगर अभिभावकों की अगर बात करें तो अभिभावक भी एक तरीके से देखा जाए तो फर्स्ट और सेकंड स्टेज में जो डरे हुए थे, आज वो अपने बच्चों की रक्षा के लिए ये वैक्सीनेशन के लिए हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं।
जी
चाहे सरस्वती बाल विद्या मंदिर खागा का मामला हो या हथगाम का मामला हो।
जी
और आपको एक चीज और बता दें कि फतेहपुर जिलाधिकारी अपूर्वा दुबे ने फतेहपुर फतेहपुर में बने हुए मुस्लिम इंटर कॉलेज में जाकर के भी लोगों को जागरूक भी किया है और चिकित्सा विभाग की टीम को आदेश भी दिया है कि कोरोना वैक्सीन का जो ये टीकाकरण चल रहा है इसका पूरी तरीके से पालन किया जाए और करवाया जाए।
जी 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 अमरदीप जी, हम ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से बच्चों का वैक्सीनेशन किया जा रहा है तो क्या स्कूल और कॉलेजों में भी इसके बूथ लगाए जाएंगे?
जी शिखा जी। जी हाँ, ये बात सही है, पर देखा जाए कि अगर एक से पांच तक के जो परिषदीय विद्यालय हैं जो बंद हैं उनमें तो नहीं, पर हाँ जो इंटर कॉलेज के जो खुले हुए हैं आठ से बारह तक के हैं उन पे जरूर ये कैंप लगाने की बात कही जा रही है।
जी
और जैसे कि अभी हमने आपसे बात किया कि खागा के सरस्वती बाल मंदिर इंटर कॉलेज की बात अगर करें तो वहां बूथों का आयोजन किया गया है और ये लगभग जो है अनवरत ही चालू रहेगा। जी
जी, तो पहले दिन कितना उत्साह देखने को मिला परिजनों और बच्चों में वैक्सीन के प्रति?
देखिए, पहले दिन तो देखिए आज पहला दिन था तो उतना तो उत्साह नजर नहीं आया, पर जितना उत्साह देखने को मिला है तो उससे जरूर लगता है कि अभिभावक अपने बच्चों की कुशल क्षेम के लिए लगातार पूरी तरह से ये वैक्सीनेशन करवाएंगे, यही उम्मीद की जा रही है।
जी जी, तो बांदा से कैसी खबर सामने आ रही है?
जी
क्या कोविन फतेहपुर से क्या खबर सामने आ रही है कि क्या ऐप के जरिए लोगों ने ज्यादा रजिस्ट्रेशन कराए हैं या फिर बूथ पर जाकर रजिस्ट्रेशन करा के वैक्सीन लेते नजर आए हैं बच्चे?
देखिए, ऐसा है कि जब क्राउडनेस बढ़ जाती है तो मोस्टली जो है ये ऑनलाइन की व्यवस्था की दोनों व्यवस्थाएं की गई हैं, तो दोनों पे ही लोगों की सहभागिता नजर आ रही है। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अमरदीप त्रिपाठी जुड़े थे। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। बलरामपुर में एक बार फिर कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली है। जिले में एक ही दिन में छह कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। लोगों की लापरवाही के चलते कोरोना का ग्राफ फिर से बढ़ गया है। शहरों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा है। जिले में बढ़ रहे कोरोना के खतरे को लेकर चिकित्सा प्रशासन हाई अलर्ट पर है। वहीं चिकित्सा सर्विलांस अधिकारी डॉक्टर ए के सिंघल ने लोगों को कोविड नियमों का पालन करने की अपील की है।
तो छह कोरोना मरीज मिले हैं। बलरामपुर से ये खबर सामने आ रही है। कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है और छह मरीज मिलने से हड़कंप मच गया है जिले में, जिसके बाद अब लोगों से अपील की जा रही है कि वो कोरोना संबंधित प्रोटोकॉल का पालन करें और साथ ही साथ दूरी बना के रखें, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर लापरवाही देखने को मिल रही है। और बलरामपुर से हमारे साथ संवाददाता अमित कुमार जुड़ चुके हैं इस खबर पे। अमित, कितनी लापरवाही लोगों में देखने को मिल रही है?
जी शिखा जी, आपको बता दें कि बलरामपुर जनपद में छह कोविड के मरीज मिले हैं, लेकिन बात की जाए कि यहाँ पे जो लोग हैं मार्केटों में हैं या सब्जी मंडी में है या मछली मंडी में है, तो लोग बिना मास्क के घूमते हैं, खुले हुए सामान रहते हैं और लोग जो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर पा रहे हैं।
जी
जैसे दुकान है कोटे की, सरकारी गले चलती है तो वहाँ भीड़ भाड़ इकट्ठा रहती है, तो ऐसे में बात की जाए जो तमाम जगह सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पाता है और वहीं लोग मास्क का उपयोग नहीं करते हैं, बाजारों में बिना मास्क के लोग घूमते नजर आते हैं, जिससे हमें कोविड जो है वो बढ़ रहे हैं। हमारे यहाँ छह केस निकल चुके हैं और वही अधिकारियों द्वारा अपील की जा रही है, लोगों को बताया जा रहा है, लेकिन जो अपील कर रहे हैं, बता रहे हैं, उसका लोग पालन नहीं कर पा रहे हैं, जिसमें कड़ाई से पालन करवाने की सख्त जरूरत है अधिकारियों को।
जी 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 अमित, हम ये जानना चाहेंगे कि जो ये छह कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं, ये आ, कौन से वेरिएंट के हैं? क्या इनमें से किसी में एक ओमिक्रॉन का वेरिएंट पाया गया है?
मैं शिखा जी, मैं आपको बता दूं कि जो जिले के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी हैं, उन्होंने ये भी पुष्टि नहीं की है कि ये कौन से ओमिक्रॉन है या कि कोई कोविड नाइन्टीन है, ये ये नहीं सूचना तो दी है कि कोविड के मरीज मिले हैं।
जी जी बिल्कुल। प्रशासन द्वारा क्या कुछ तैयारियां की जा रही है लोगों को सावधान करने के लिए, क्या किस तरह से अपील की जा रही है?
जी वहीं जो डॉक्टर ए के सिंघल हैं, अपर मुख्य चिकित्सा अधिकारी, उन्होंने अपील की है कि लोग मास्क का उपयोग करें और घर से बिना मास्क के ना निकले, अगर कोई जरूरत हो तभी घर से बाहर निकले और सैनिटाइज का उपयोग करते रहे, साबुन से हाथ धुले। और वही बात की जाए जो स्वास्थ्य व्यवस्था की, तो जिला संयुक्त चिकित्सालय में दो ऑक्सीजन जनरेटर प्लांट है, जो बच्चों का स्पेशल वार्ड बनाया गया है और जो अगर मरीज भविष्य में मिलते भी हैं और ज्यादा गंभीर हालत होती है तो उनके लिए व्यवस्थाएं स्वास्थ्य द्वारा की गई, स्वास्थ्य विभाग द्वारा।
जी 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 बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अमित कुमार जुड़े थे बलरामपुर से। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। लखीमपुर खीरी हिंसा मामले में गठित एस I T ने चार्जशीट में बताया कि गृह राज्य मंत्री ajaymishrateni के बेटे आशीष मिश्रा घटनास्थल पर मौजूद थे, जिसमें अजय मिश्रा को मुख्य आरोपी बताया गया है। सी जे एम कोर्ट में एस I T ने दाखिल की चार्जशीट में एक नया नाम भी आगे आया है, जिसमें verandershukla को सबूत छिपाने का आरोपी बताया है। पांच हजार पन्ने की सी एस को बक्से में ले जाया गया है, साथ ही पेनड्राइव और डी वी डी भी साथ में दाखिल की गई है। इस दौरान किसानों के वकील ने और इस दौरान क्या कुछ कहा है आप भी सुनिए।
तो lakhimpur से ये खबर सामने आई है जहां चार्जशीट में एस I T की जांच जो चल रही है, उन्होंने सबूतों के आधार पर पांच हज़ार पन्ने की चार्जशीट दाखिल की है और उसको लेकर अब नया नाम भी सामने आया है। सबूत छुपाने के आरोप में एक नाम और आगे आया है और इसका बताया जा रहा है कि पारिवारिक संबंध है verandershukla का और आरोपी का, जिसके बाद अब इस मामले में जांच और ज्यादा बढ़ेगी। लखीमपुर खीरी हिंसा के मामले में लगातार जांच शुरू है।
चार्जशीट में धाराएं जो पहले चेंजेस हुए थे, धाराएं सिर्फ वही हैं, एक धारा और बढ़ाई गई है I P C दो सौ एक और एक नाम बढ़ा है वीरेंद्र कुमार शुक्ला का। बाकी जो एफ I R में हमारा एक नामजद नहीं हो पाया था नाम ajaymishrateni का, क्योंकि तहरीर में उनका नाम था और उसके बाद जो है उनको नामजद नहीं किया गया था। इस संबंध में हमने ए डी जी पी को प्रार्थना पत्र भी दिया था कि हमारा जो नाम है ajaymishrateni का, हमने एफ I R की तहरीर में दिया है, लेकिन उनको नामजद नहीं किया गया। तो हमारी उम्मीद ये थी कि शायद उनका नाम इस चार्जशीट में इस बार आना चाहिए, लेकिन वो नाम नहीं आया है।
धीरज तिवारी जुड़ जुड़ चुके हैं लखीमपुर खीरी से और जिस तरह के सबूत मिले धीरज, क्या कुछ जानकारी आपके पास?
देखिए, बिल्कुल बता दूं, जिस तरह से तिकुनिया कांड में एस I T ने आज जो है चार्जशीट दाखिल की है, करीब पाँच हजार पन्नों की जो चार्जशीट दाखिल की है, उसमें कई अन्य पेनड्राइव पेनड्राइव भी दाखिल की है, उसमें करीब कई फोटो फोटोज है और वीडियोज भी है, जिसमें कई सबूत माने जा रहे हैं, पाए गए हैं। जिस तरीके से अन्य कई संगीन धारा धाराएं भी बढ़ाई जा चुकी हैं। आगे दे, देखना यह होगा कि किस तरीके से अब आगे की जो है एस I T के द्वारा जो जांच रिपोर्ट दाखिल की उसके बाद में आगे क्या कदम उठाती है।
जी, तो सबूत छुपाने का आरोप लगा है, हम ये जानना चाहेंगे कि एस I T के हाथ ऐसा कौन सा सबूत लगा है जिससे ये नाम सामने आया है verandershukla का?
देखिए, बिल्कुल कहीं ना कहीं से ऐसा ऐसे कुछ साक्ष्य एस I T के हाथ लगे हैं जो कि verandershukla का नाम सामने एस I T ने एस I T जो सामने लाई हुई है, जो गृह राज्य मंत्री ajaymishrateni के साले हैं, पलिया के पलिया, पलिया के रहने वाले हैं, जो पलिया के मौजूदा ब्लॉक प्रमुख भी हैं और उनका नाम सामने है। तो कहीं ना कहीं से ऐसे एस I T के हाथ सबूत लगे हैं जो उनका नाम एस I T सामने लाई है।
जी, हम धीरज ये भी जानना चाहेंगे कि टेनी परिवार के और कौन कौन से सदस्य हैं जिसपे शिकंजा कस सकता है?
देखिए, बिल्कुल अगर टे, टेनी के जो लड़के आशीष मिश्रा, वो तो मुख्य आरोपी एस I T ने मुख्य आरोपी बनाया, उसके बाद में अभी फिलहाल तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन कहीं ना कहीं से परिवार के और लोग भी शामिल हो सकते हैं।
जी, और जिस तरह से बेटे को बचाने की कोशिश कर रहे थे तो उसके ऊपर क्या कहेंगे, क्या उनके ऊपर भी कोई आरोप लग रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल एस I T जो बताया गृह राज्य मंत्री, फिलहाल तो जो गृह राज्य मंत्री बराबर बयान देते आए हैं कि अगर हमारा लड़का दोषी है तो उसको सजा जरूर मिलेगी, हम उसको बचाने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, जा, जांच में पूरा सहयोग करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं से एस I T में जांच सहयोग नहीं मिल पा रहा था गृह राज्य मंत्री का।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता जुड़े थे लखीमपुर खीरी से धीरज। चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।